घर का एक ऐसा काम जो कि छुट्टी का दिन भी नहीं देखता। अगर आप सोच रहे हो ये कुकिंग है, जी नहीं, ये है घर का झाड़ू पोछा। संडे हो या मंडे, झाड़ू पोछा तो लगना है रोज़ ही। चाहे हाउस हेल्प आए ना आए, नहीं भी आती है तो एटलीस्ट झाड़ू एक ऐसी चीज़ है जो हम सबके घरों में रोज़ लगनी ही लगनी है। लगे भी क्यों ना, घर की एनर्जीज इससे जुड़ी हुई होती हैं। साफ़ घर, अच्छी एनर्जी, यही हम रिलेट करते हैं, बचपन से देखते भी आ रहे हैं। हमारे अर्बन हाउसेस में हाथ से पोछे का रिप्लेसमेंट ले लिया है मॉप्स ने। अब मार्केट में अगर wet mop एक लेने जाओ तो भाई मॉप्स की तो भरमार लगी हुई है और डिफरेंट वैरायटी के मॉप्स हैं, जिसमें से रेगुलर stick mop है, twist mop है, spin mop है, Sponge Mop है, Flat Mop है। अब इनमें से आपके लिए कौन सा मॉप अच्छा है भाई, बहुत कन्फ्यूजन ही कन्फ्यूजन है। चलिए आज की वीडियो में आपका यही कन्फ्यूजन दूर करती हूँ। आज की वीडियो में मैं five most popular wet mop जो इंडियन मार्केट में है वो शेयर करने वाली हूँ और उनका अल्टीमेट कंपैरिजन करने वाली हूँ। इवन अगर आप कोई पर्टिकुलर मॉप यूज़ कर रहे हैं और उसका Mop head रिप्लेस करना चाह रहे हैं, वो आपको कैसे चेंज करना है वो भी इस वीडियो में बताने वाली हूँ। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रति, स्वागत करती हूँ आपका Home Tweak चैनल पे, जहाँ हम बात करते हैं घर और किचन से रिलेटेड कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स की, home hacks की, जो हमारा रोज़मर्रा का काम आसान करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं रेगुलर stick mop, और इसी का एक और वर्जन आता है twist mop करके। गाला का ब्रांड इसमें काफ़ी ज़्यादा फेमस है। कॉटन का इसका Mop head होता है, बट यार इसके साथ ना प्रॉब्लम्स भी बहुत होती हैं। सस्ता तो ये होता ही है, सिर्फ सस्ता होना ही इसका प्लस पॉइंट नहीं है भाई। एक तो ये स्पेस कम लेता है सबसे पहले स्टोरेज के लिए, बहुत ज़्यादा कारपेट एरिया कवर करता है सफाई के टाइम, लंबी स्टिक है और साथ में ईज़ ऑफ मूवमेंट भी है इसके साथ। Now let's talk about some not so happy points about this mop. तो ये जो मॉप है ना यार, ये हाउस हेल्प्स का तो फेवरेट होता है बिकॉज ज़्यादा कारपेट एरिया कवर करता है, बार बार धोना नहीं पड़ता पोछा मारते हुए। बट जब आप इसको खुद यूज़ करते हो ना, आप देख रहे हो मैं ग्लव्स पहन के इसको स्क्वीज़ कर रही हूँ बिकॉज मुझे अच्छा नहीं लगता है कि मैं कोई मॉप ऐसे पकड़ के अपने बेयर हैंड से ट्विस्ट कर रही हूँ, उसको सुखा रही हूँ। तो मैं इसको मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसे नलके पे रखती हूँ जिससे कि इसका पानी ड्रेन आउट हो जाए और मैं इसको यूज़ कर पाऊँ फिर, जो कि बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। नाउ इसी के साथ एक और वर्जन इसका आता है जो कि twist mop वाला वर्जन होता है। सो ये आप ट्विस्ट करके सुखा सकते हो, आपको अपने हाथ से निचोड़ने की ज़रूरत नहीं है। अगेन इसका भी आप Mop head रिप्लेसमेंट कर सकते हो, जो कि आगे मैं आपके साथ वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। बहुत अच्छे से ये पानी अब्जॉर्ब भी कर लेता है, सफाई भी अच्छे से कर लेता है और कम स्पेस लेता है ये भी, बट ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव होता है रेगुलर stick mop के मुकाबले। अब अगर वाटर स्पिलेज या वाटर अब्जॉर्प्शन की अगर हम बात करें तो भाई जो ये रेगुलर stick mop होता है, यहाँ पे मैं पानी गिरा रही हूँ वुडन फ्लोरिंग पे, और इसको जब हम लगाते हैं ना, इससे मॉप लगाते हैं तो ये ज़्यादा अच्छे से पानी अब्जॉर्ब नहीं करता है। अगर आपका माइक्रोफाइबर Mop head है तो वो अच्छे से पानी अब्जॉर्ब कर लेगा, बट वही आपको फिर से हाथ से इसको ट्विस्ट करके स्क्वीज़ करना पड़ेगा। टाइल फ्लोरिंग पे ये काफ़ी टाइम तक गीला रहता है मॉप, और ये जो हेयर स्ट्रैंड्स होते हैं या डस्ट होती है या फिर जब आपको कॉर्नर्स में सफाई करनी होती है, बहुत अच्छे से सफाई नहीं होती है इससे। मैं तो यहाँ पे थोड़ा सा स्पिलेज हो गया था किचन के कबर्ड्स पे, शेल्फ्स पे, सो मैं वहाँ पे वो भी क्लीन करने की कोशिश कर रही हूँ, बट थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है इसको मल्टी यूज़ में लाना। झाड़ू लगाते हुए अगर आपका कुछ भी थोड़ा सा डस्ट या हेयर स्ट्रैंड्स रह गए हैं फ्लोर पे तो ये उसको पिक नहीं करेगा, बिल्कुल भी पिक नहीं करेगा, रादर उसको बस एक क्लम्प बना के ये रख देगा, आपको हैंड से ही पिक करना पड़ेगा उसको। आप यहाँ पे देख रहे हो कि पीछे टाइल पे जो थोड़ा सा डस्ट रह गया है इसने पिक नहीं किया है, मैं गोल गोल घुमा भी रही हूँ बट तब भी ये पिक नहीं कर रहा है। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट मॉप पे जो कि है Sponge Mop. बड़ा छोटा सा क्यूट सा मॉप है ये। इसके साथ एक हैंडल आता है इसको स्क्वीज़ करने के लिए। हैंडल की आप हाइट देख रहे हो भाई, मेरे लिए तो बहुत ही ज़्यादा छोटी है, सो आप इससे ना बहुत ज़्यादा काम नहीं ले सकते हो मल्टी यूसेस का। इसका Mop head छोटा है, ज़्यादा फैला हुआ नहीं होता है। अगेन stick mop है तो कहीं पे भी खड़ा हो जाता है। इस मॉप के साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम है जब इसका स्पंज ड्राई होता है ना भाई, तो आप इसको यूज़ में नहीं ला सकते और इसका स्पंज भीगने में, पानी अब्जॉर्ब करने में, सॉफ्ट होने में बहुत ज़्यादा टाइम लेता है। यहाँ पे अभी एक साइड इसकी रेडी हुई है और दूसरी साइड अभी भी हार्ड है। पानी में डाल के इसको अराउंड पाँच मिनट तक मुझे रखना पड़ेगा सो that ये पूरा अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और तभी मैं इसका लिवर पुल करके इसका पानी स्क्वीज़ आउट कर सकूँ और ये रेडी हो यूज़ करने के लिए। सो वंस ड्राइड आपको इसको यूज़ करने के लिए दोबारा इसको वेट करना पड़ेगा। यहाँ बबल्स देख रहे हो कितना ज़्यादा पानी ये अब्जॉर्ब कर रहा है। और अगर गलती से आपने इसका स्पंज रेडी नहीं है, सॉफ्ट नहीं है और आपने ये लिवर पुल कर दिया है अच्छे से, इसका स्पंज टूट के बाहर आ जाएगा, आपको इसका न्यू हेड, रिप्लेसमेंट हेड लगाना पड़ जाएगा। सो आपका जो मॉप है वो ख़राब हो जाएगा। बट हाँ, जब ये रेडी हो जाता है तो भाई सफाई तो ये बहुत ही अच्छे से करता है। ऐसे मिट्टी, बाल सब कुछ फ्लोर पे से ये ऐसे उठाता है कि आप बस चकाचौंध हो जाओगे इसकी सफाई देख के। मिट्टी का नामो निशान नहीं बचेगा आपके फ्लोर पे। बहुत अच्छे से पानी स्क्वीज़ करता है। इवन आप इससे अपने ग्लास डोर्स, खिड़कियाँ, ग्लास बहुत अच्छे से साफ़ कर सकते हो। आपको एक साथ में और स्कॉच ब्राइट वाला वाइपर चाहिए बस इसके साथ। इसके साथ आपको ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी नहीं मिलती, आप छोटे कॉम्पैक्ट स्पेसेस में अंदर नहीं घुस सकते हो। जैसे यहाँ सोफ़े की साइड में जगह है, मैं इसको अंदर नहीं लेके जा सकती हूँ। मोर ओवर इसकी स्टिक का साइज़ छोटा है तो मैं ज़्यादा दूर तक भी इसको नहीं लेके जा सकती हूँ। बट जब बात आती है वाटर अब्जॉर्प्शन की तो भाई स्पिलेज ये बहुत अच्छे से अब्जॉर्ब करता है। स्पंज है तो नेचुरली बहुत अच्छे से अब्जॉर्ब करता है, एकदम क्लीन कर देता है, ड्राई कर देता है आपके एरिया को। और जो इसका लिवर है जिससे आप स्क्वीज़ करते हो, ज़्यादा पानी गिर गया है तो आप पानी स्क्वीज़ आउट करके इसको दोबारा फटाफट यूज़ कर सकते हो। ये इसका एक बहुत अच्छा क्विक यूज़ है।
बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट मॉप की तरफ जो कि है spin mop. I mean ये आजकल का कल्ट फेवरेट मॉप है इंडियन मार्केट में, जो कि हर जगह हर हाउस होल्ड में यूज़ हो रहा है और हो भी क्यों ना, इतना अच्छा वर्सेटाइल मॉप है ये। आप इसको सिर्फ और सिर्फ cleaning में ही नहीं, आप इसको कहीं पे भी यूज़ कर सकते हो, इस तरीके का मॉप है ये। पर्सनली मैंने ये मॉप अपने घर पे नहीं रखा हुआ है बिकॉज़ भाई इसके साथ एक जो बकेट आती है ना, बहुत ज़्यादा स्पेस लेती है। मेरे पेरेंट्स के घर पे, मेरे इन लॉज में, दोनों जगह यही मॉप यूज़ होता है और जब मैं जाती हूँ वहाँ पे इस मॉप को यूज़ करती हूँ, I can see why they love this mop. No doubt ये मॉप एक्सपेंसिव है, बट उसके साथ साथ इसके साथ एक एक्स्ट्रा रिप्लेसमेंट हेड भी आता है जो कि प्लस पॉइंट है। स्पिलेज ये बहुत अच्छे से क्लीन करता है। आई I mean mean, आपको हाथ लगाने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट बकेट की यूज़ से ही आप मॉप क्लीन करो और बार बार उसको साफ़ कर लो। पानी अब्जॉर्ब अच्छे से कर लेता है। रिप्लेसमेंट हेड है तो आपको बार बार से रिप्लेसमेंट हेड परचेज़ करने की ज़रूरत नहीं है। वॉशेबल है, मशीन वॉश या हैंड वॉश करके आप इनको दोबारा यूज़ कर सकते हो। और सिर्फ मॉपिंग पे ही नहीं, आप इसको डस्टिंग में भी यूज़ कर सकते हो, चाहे आपकी विंडो cleaning हो, अलमीरा cleaning हो या फिर आपकी फ़ैन cleaning हो। इसकी जो स्टिक होती है बड़ी छोटी हो जाती है, तो अच्छा है इस तरीके से यूज़ करने में। जस्ट द पॉइंट इज़ कि एक्सपेंसिव है और इसके साथ एक बल्कि बकेट आती है। आजकल सब Mops माइक्रोफाइबर क्लॉथ का यूज़ करते हैं, उनके हेड्स माइक्रोफाइबर के होते हैं, तो उनसे cleaning भी इजी होती है और वो सेल्फ cleaning भी होते हैं, जिनसे मॉप आजकल यूज़ करना बहुत ईजी हो गया है। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टाइप ऑफ मॉप पे जो कि है Flat Mop. आजकल ये वाले Mops बहुत ज़्यादा मार्केट में चल रहे हैं। आप देख रहे हो इसका स्टिक कितना ज़्यादा लंबा है। ये मॉप एक्सपेंसिव है नो डाउट, बट ये मॉप भी अपने साथ एक रिप्लेसमेंट हेड लेके आता है। माइक्रोफाइबर मॉप है ये और बहुत अच्छे से cleaning करता है। बट हाँ, जब आप, आप Flat Mop पे शिफ्ट होते हैं ना, तो आपको इसको यूज़ करने में थोड़ा सा टाइम चाहिए होता है। टाइम इन द सेंस आपका हाथ इस पर सेट होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। सब डायरेक्शंस में ये अच्छे से मूव करता है, चाहे आप इसको वर्टिकली यूज़ या हॉरिजॉन्टली यूज़ करो। पर्सनली भाई ये मॉप मेरा फेवरेट मॉप है। एक तो इसका Mop head इतना ज़्यादा बड़ा है, सो थोड़ा सा टाइम लगता है जैसे मैंने आपको बताया एडजस्ट होने में, बट ये मॉप से आप स्वीपिंग जो कि ड्राई मॉपिंग है वो भी कर सकते हो, डस्टिंग कर सकते हो, ड्राई डस्टिंग कर सकते हो। सो बेसिकली हर जगह ना आपको झाड़ू लेके घूमने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको थोड़ी सी भी डस्ट एलर्जी है ना, then you can do your home cleaning, house cleaning work with this mop. आप इसके साथ स्वीपिंग आराम से कर सकते हो। ये डस्ट को अपने पैड में बिल्कुल अट्रैक्ट कर लेता है, इवन जो बालों के स्ट्रैंड होते हैं अट्रैक्ट कर लेता है। स्लिम स्पेसेस में भी चला जाता है जहाँ पे इसकी स्पेस हो अंदर जाने की। लाइक यहाँ पे आप मैं वॉल भी क्लीन कर रही हूँ, इससे ड्राई वॉल मॉपिंग भी बहुत ईजी अच्छे से हो जाती है। इसके साथ एक एक्स्ट्रा Mop head रिप्लेसमेंट है ना, तो वो मैं बेसिकली वॉल्स के लिए यूज़ करती हूँ। सिंस ये रोटेट हो जाता है तो जैसे भी स्पेस पे आपको इसको यूज़ करना है, जैसी डायरेक्शन में यूज़ करना है वैसे यूज़ कर सकते हो।
डस्टिंग, स्वीपिंग, मॉपिंग सब एक ही मॉप से यहाँ पे हो जाती है। एंड यहाँ पे देखो इसने इतनी मिट्टी अट्रैक्ट कर ली है अपने अंदर और मिट्टी मेरी कहीं पे भी उड़ी नहीं है, किसी और मेरे फर्नीचर पे प्लेस नहीं हुई है मिट्टी, क्योंकि यहाँ पे मैं झाड़ू नहीं लगा रही हूँ। इसने इवन बालों को भी अपने Mop head पे अट्रैक्ट कर लिया है, जो कि जब मैं इसको गीले पानी में डाल के स्क्वीज़ आउट करूँगी सब कुछ निकल जाएगा। सो, सिर्फ इतनी ही मिट्टी निकली है, जो बड़ा बड़ा कूड़ा है सिर्फ वो ही निकला है, बाकी मिट्टी इसके Mop head में लगी हुई है जो कि गीले पानी से सेल्फ cleaning प्रोसेस से साफ़ हो जाएगी। चलो अब आपको इसके साथ पानी में दिखाती हूँ कि पानी में अब क्या होगा, ये साफ़ कैसे होगा। यहाँ पे आप देख रहे हो इसने बाल भी कैसे अट्रैक्ट कर रखे हैं Mop head ने, और ये कितना ज़्यादा गंदा इसने ये पूरे घर की मिट्टी अपने में अट्रैक्ट कर ली है। करना क्या है, सिर्फ इसको अपने बकेट में डालना है। इसके साथ बकेट नहीं आती है, ये रेगुलर बकेट है जो कि मैं मॉपिंग में यूज़ करती हूँ। सो ये भी एक प्लस पॉइंट था कि भाई एक तो ये ज़्यादा स्पेस नहीं लेता है और एक ही बारी में स्क्वीज़ करने के बाद इसमें से इतनी मिट्टी निकल गई है। अब यहाँ पे मैं सेकंड बारी इसको स्क्वीज़ करूँगी जो कि इसी के साथ इसका अटैचमेंट है। बहुत ईजिली क्लीन हो जाता है ये। आई I mean mean, अभी तक इसको मुझे यूज़ करते दो तीन महीने हो चुके हैं, मैंने इसको मशीन वॉश नहीं किया है। बहुत अच्छे से वुडन फ्लोरिंग क्लीन करता है, माइक्रोफाइबर क्लॉथ है, बहुत जल्दी ड्राई हो जाता है। आई I mean mean, इसके बाद आप नंगे पाँव जब ज़मीन पर चलोगे आपको खुद को फील होगा कि कोई भी मिट्टी नहीं है कहीं पे भी। मैं इसको सिर्फ़ और सिर्फ फ्लोरिंग पे यूज़ नहीं करती हूँ, मैं इसको डस्टिंग में भी यूज़ करती हूँ। जो ऊपर के कैबिनेट्स होते हैं या फिर जो ग्लास डोर्स होते हैं, मैं वो सब क्लीन करने के लिए भी इस मॉप को यूज़ करती हूँ। बहुत अच्छे से cleaning हो जाती है। माइक्रोफाइबर हेड है तो इतनी अच्छी cleaning होती है कि उसके बाद कोई स्टेन्स वगैरह बचते नहीं हैं। और ये देखो वाटर स्पिलेज तो ये ऐसे ले गया भाई जैसे इसके लिए केक वॉक था। इससे इवन मैं फैंस भी क्लीन करती हूँ। और ये देखो सारी cleaning के बाद इसका Mop head कितना गंदा है। अब अगर मैं ये बकेट में जाके क्लीन करती हूँ ये सेल्फ क्लीन हो जाएगा, साफ़ हो जाएगा एंड जस्ट इसको सन ड्राई करना है। अब बात करते हैं कि भाई इन मॉप हेड्स का रिप्लेसमेंट कैसे करना है। Twist & Squeeze Mop का हेड रिप्लेस करने के लिए आपको इसका मॉप का front head just screw unscrew करना है एंड इस तरीके से आपको इसका हेड रिप्लेस कर देना है। सबसे बॉटम पार्ट पे ना इसमें स्क्रू अनस्क्रू होते हैं जहाँ पे आप सिर्फ इसको ट्विस्ट करोगे तो वो खुल खुल भी जाएगा और फिर आप वहीं से इसको बंद भी कर सकते हो। इतना ईजी है इसका Mop head रिप्लेस करना। नेक्स्ट बात करते हैं अपने रेगुलर stick mop का आपने हेड कैसे रिप्लेस करना है। भाई ये हेड ना बहुत ज़्यादा स्मेली हो जाता है, इवन अगर आप इसको मशीन वॉश भी कर दो तो भी ये इतना स्मेली होता है कि आपको चेंज करना ही पड़ता है। सो, अगर आपका स्टिक ठीक है तो आप नेचुरली सिर्फ Mop head ही रिप्लेस करोगे एंड इसके लिए जस्ट आपको इसकी स्टिक खोलनी है, नया Mop head लगाना है एंड then उसको टक करके बंद कर देना। बहुत ईजी है इसका Mop head रिप्लेस करना, बट हाँ ये स्मेली बहुत ज़्यादा हो जाता है। इवन twist mop भी उसी तरीके से बहुत ज़्यादा स्मेली हो जाता है बिकॉज आप उसको मशीन वॉश नहीं कर सकते हो। नेक्स्ट आता है हमारा Sponge Mop. इसका जब टूटता है ना, सीधा स्पॉन्ज ही टूट जाता है, इसका स्पॉन्ज कट जाता है, अलग हो जाता है और इसका पूरा एक स्पॉन्ज हेड अलग से मिलता है जहाँ पे इस तरीके के स्क्रू लगे होते हैं हमारे मॉप पे। तो ये चार स्क्रूज़ होते हैं, आप इनको स्क्रू अनस्क्रू करके आपको इसको दोबारा से चेंज करना पड़ता है। सो इसका Mop head रिप्लेस हो जाता है, काफ़ी ईजिली मिल भी जाता है, अवेलेबल होता है, हंड्रेड टू हंड्रेड रुपीज़ में अवेलेबल होता है ये। नेक्स्ट बात करते हैं अपने spin mop की। भाई वो तो आप सबको पता होगा, जस्ट इसके ऊपर खड़े हो जाओ, इसको ऊपर पुल कर लो और वो डिटैच हो जाएगा। हाथ से धोना हाथ से धो लो, नहीं तो आप इसको मशीन वॉश भी कर सकते हो। Same is with flat mop. इसके यहाँ पे ऐसे कुछ टक करके होता है जो कि आप अपनी तरफ निकालोगे, वेलक्रो वगैरह भी लगी हुई होती। सो इस तरीके से आप करोगे तो ये लूजन अप हो जाएगा और बहुत ईजिली बाहर आ जाएगा। इसके बाद आप इसको मशीन वॉश, हैंड वॉश करके यूज़ कर सकते हो। सो मेरा जो फेवरेट है भाई इनमें से Flat Mop है, हर जगह मैं इसको यूज़ करती हूँ, हर टाइम यूज़ करती हूँ। रादर इससे स्वीपिंग करना ना बहुत चुटकियों का काम हो जाता है, जहाँ आपको दस मिनट लगेंगे इसमें सिर्फ पाँच मिनट लगेंगे, क्योंकि मिट्टी इधर उधर नहीं होती है और बहुत ईजिली सब चीज़ें कवर कर लेता है। सो ये था मेरा ultimate comparison on the best mops in India. Five most popular mops मैंने इसमें कवर। आप इनमें से कौन सा मॉप अपने घर में सबसे ज़्यादा यूज़ करते हो और आपको अपने मॉप में क्या चीज़ सबसे ज़्यादा अच्छी लगती है वो नीचे कमेंट करके बताओ। तो भाई note of gratitude, thank you so so much. आप लोगों ने इतना प्यार दिया है मेरी twenty genius home hack video को कि भाई वीडियो के वारे न्यारे ही हो गए हैं और चैनल को इतना ज़्यादा बूस्ट मिला है, इतना पिकअप मिला है, आप लोगों ने इतना सपोर्ट किया है उस वीडियो को। Thank you very much, I love you all, a virtual hug to all of you. And मैं देख के हैरान हो गई कि भाई मेरे चैनल पे हर एज ग्रुप का बंदा मेरी वीडियोस देख रहा है। मेरे जो व्यूअर्स हैं कौन-कौन से और चैनल्स देखते हैं वो भी मुझे पता चला है। भाई thank you, thank you so much. बस एक ही दरख्वास्त है कि 99% लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, तो अगर आप मेरी वीडियोस देख रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए आपको वीडियो में क्या अच्छा लगा, शेयर भी कीजिए वीडियो को, नोटिफिकेशन बेल बटन ऑन कर दीजिए सो दैट जैसे ही नया वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप वो वीडियो इंजॉय कर पाएँ। मिलती हूँ आपको अगली वीडियो में। Instagram पे फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, साथ ही में सारे Product Links भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही हैं। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, अपना ख्याल रखिए।